Hey guys, welcome back to our channel the Wheel of Fortune 709 tarot. आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया पिक कार्ड रीडिंग लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आपने देख ही लिया होगा थंबनेल में, टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि आप जानकर या अनजाने में क्या कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो आपकी लाइफ में, क्या blessings आप रिसीव करने वाले हो, सरप्राइजेस एंड गिफ्ट्स आप रिसीव करने वाले हो हमारी मदर universe की तरफ से। ओके, सो ये हमारी रीडिंग रहेगी, डिटेल रीडिंग रहेगी, सारा सब कुछ जानने की कोशिश करेंगे, मदर universe से क्वेश्चंस करेंगे और उनसे हमें आंसर्स मिलेंगे। यहाँ पर पिक अ कार्ड रीडिंग है, सो कार्ड्स आप अपने सामने देख सकते हो। यह सबसे पहला ऑप्शन आपके लिए, this is your second option and third option जो कि है ऑफरिंग्स। तो इनमें से एक या दो कार्ड्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं जिसके प्रति आपको झुकाव लगे या जिसकी एनर्जी आपको इंटेंस लगे, आपकी इंट्यूशन कहे कि भाई यही कार्ड पिक करना है और रीडिंग देखनी है, तो वही रीडिंग आप देखें। अगर दो कार्ड्स की तरफ आपका ध्यान जाता है तो दोनों का रीडिंग आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, इसके बाद भी गाइस बताना चाहूंगी कि जनरल रीडिंग है, सो जनरल रीडिंग के जैसे आपने इसको देखना है। ये एक टाइमलेस रीडिंग है, आप इसको कभी भी देख सकते हैं। जनरलिस्ट रीडिंग है, इसको कोई भी देख सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर जरा भी भेदभाव नहीं होता, तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, फर्क नहीं पड़ता, आप रीडिंग्स देख सकते हैं, guidance ले सकते हैं। इसके अलावा कोई जानकारी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहां पर सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। हमारा जो मेल आईडी है वो, वेबसाइट का लिंक है वो, वेबसाइट जरूर आप लोग चेक करें गाइस। हो सकता है कि आप जो चीजें कहीं से ढूंढ रहे हैं और आपको मिल नहीं रहा, हो सकता है इस वेबसाइट पर आपको अवेलेबल हो, मिल जाए, जैसे कि क्रिस्टल्स, ब्रेसलेट्स, ये सारी चीजें। और यहाँ पर हमारे वेबसाइट में आ, सुविधा है कि अगर आप एनर्जाइज करके लेना चाहते हैं कुछ तो ले सकते हैं, अगर आप नहीं चाहते कि मैं एनर्जाइज करूं, यूं ही लेना चाहते हैं तो वो भी सुविधा है, तो आप जैसे चाहें आप उसको ले सकते हैं। कई लोगों का सवाल है कि जो आप ब्रेसलेट्स या क्रिस्टल्स स्टोर पर रखते हो, हम कैसे उसको पहने, क्या नियम है। तो जो भी आपको ब्रेसलेट एंड क्रिस्टल्स मिलेंगे ना यहाँ से, इस स्टोर से, उसी के साथ आपको दो कार्ड्स भी दिए जाएंगे जहां पर नियम लिखे रहते हैं कि आपको किस तरीके से क्रिस्टल को धारण करना है और किस तरीके से उसको पवित्र रखना है, कहाँ पर पहनना है, कहाँ नहीं पहनना है। साथ ही साथ अफर्मेशंस भी आपको मिलते हैं जो कि आपको रेगुलर बेसिस पर उसको रीड करना होता है, सो that जो क्रिस्टल्स हैं आपके वो बेहतर तरीके से आपके साथ अलाइन कर जाएं और उनकी जो मैजिकल एनर्जी है वो आपके लिए काम करे बेहतर तरीके से, ठीक है। तो सब कुछ वहाँ पर आपको मिलेगा, अलग से कहीं पर कुछ खोजने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब हम शुरू करेंगे हमारी रीडिंग, देखते हैं क्या कुछ आएगा आज की रीडिंग में। शुरू करते हैं, ऑल द बेस्ट। हे गाइस, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला कार्ड, तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ निकल कर आता है आज आपकी रीडिंग में, क्या कुछ आप मैनिफेस्ट कर रहे हो और क्या blessings आप रिसीव करने वाले हो इन योर लाइफ। तो ऑरिकल से शुरू करते हैं हमारी ये reading. All right, clarity, okay, third eye chakra. <clears throat> Then we have cleansing, lemon, number 7, spirituality, truth, healing. <clears throat> Then we have refinement, number 42, 167, and we have affection, number 3, bottom of the deck. अब दूसरे ओरेकल से देख लेते हैं क्या है हमारे पास। ओके, क्या कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप?
क्या क्रिएट कर रहे हैं, क्या क्रिएट कर रहे हैं भाई? नंबर 99 कंपैशन, अफेक्शन भी था आपके लिए, कंपैशन भी आ गया है। देन ये है okay 19 pride. Bottom of the deck क्या है? लीडरशिप, नंबर 81। ओके, अब यहाँ से देख लेते हैं जी क्या है आपके लिए, क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं। Eight of swords, three of cups, wow, yellow and yellow. What else do we have? Five of cups. Okay, the fool bottom of the deck यहाँ पर आया है आप लोगों के लिए। हम्म, यहाँ से भी देख लेते हैं। Perception, compassion and perception. Okay, faith. All right. Hmm so pile number one क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप लोग? सबसे पहले ना आपके बर्थ डेट्स की मैं बात कर लेती हूँ। फाइव हो सकता है, टेन हो सकता है, वन हो सकता है, एट हो सकता है, सेवनटीन हो सकता है, सिक्सटीन हो सकता है, फोर्टीन भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ट्वेंटी फिफ्थ जून भी यहाँ पर मुझे दिखा, अगस्त, फरवरी, अक्टूबर, जनवरी, नवंबर, राशियां स्कॉर्पियो मुझे लग रहा है, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस तीनों ही लग रहे हैं। फायर साइन में एरीज, लियो लग रहे हैं। सेजिटेरियस मुझे इतनी एनर्जी ऐसे मैं नहीं महसूस कर पा रही हूँ, लेकिन अगर हैं यहाँ पर सेजिटेरियस के लोग, अच्छी बात है। पाइसीज का भी मुझे लग रहा है हो सकता है हों काफ़ी सारे लोग। राशियाँ अगर ये आपसे रेजोनेट नहीं भी कर रही हैं, डेट्स रेजोनेट नहीं भी कर रही है, तब भी कोई बात नहीं, एनर्जी आपसे रेजोनेट करनी चाहिए। ओके, सो थोड़ा सा पर्सनालिटी के बारे में बताऊं तो मुझे ऐसा लगता है कि जिन लोगों ने भी पाइल वन को चूज किया है बहुत ही हार्ड वर्किंग है और दृढ़ निश्चयी हैं। यानी कि बोलते हैं ना कि कुछ भी अचीव करने के लिए हार्ड वर्क होना चाहिए और क्या होना चाहिए, डिटर्मिनेशन। वो दोनों ही चीजें आपके अंदर हैं। जिद्दी हो और जस्टिस लवर भी हो, खुद के साथ भी न्याय करना चाहते हो, दूसरों के साथ में भी न्याय करना चाहते हो। एक ऐसे व्यक्ति हो जिसको कहीं भी अन्याय होता हुआ दिखे किसी के भी साथ, चाहे वो व्यक्ति आपका जान पहचान का भी हो या फिर नहीं हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप उसके लिए आवाज उठाओगे, लड़ोगे। खुद के साथ हो रही है आ, किसी भी तरीके की नाइंसाफी, खुद के साथ अन्याय हो रहा है, उसके लिए तो फाइट करोगे ही करोगे, दूसरों के लिए और भी ज्यादा करोगे, क्योंकि दूसरों के लिए दया बहुत है मन में। सो, बड़े ना आ, बड़े अजीब से स्पेशल से हो। कुछ लोग आपसे मिलेंगे तो कहेंगे बहुत रूड है, मैनर्स नहीं है, इसको कुछ कर, बात करनी नहीं आती, इसके अंदर इमोशंस नहीं है, फीलिंग्स नहीं है। बट कुछ लोग कहेंगे कि इस व्यक्ति से ज्यादा दयावान आपको कोई दिखेगा नहीं दुनिया में, आप किसी से भी मिल लो, ये वो व्यक्ति है जो दूसरों का पेट भरने के लिए अपना निवाला दे देगा। सो, ऐसी पर्सनैलिटी है आपकी। बहुत मन के साफ हो, बच्चों जैसे हो, बहुत जल्दी आपको आंसू आ जाते होंगे किसी का दर्द या तकलीफ देखकर। बट जो पर्सनालिटी टाइप ऊपर से देखने को मिलता है उससे लगता है जैसे आप बहुत ही कठोर हो, इमोशंस नहीं है, फीलिंग्स नहीं है, किसी के बारे में आप नहीं सोचते, सिर्फ अपने बारे में सोचते हो। आ, अभी इसमें लाइट बहुत कम है कैमरे में, लेकिन ये जो रेखा होती है ना हाथ की, ये हो सकता है आपकी यहाँ बीच में जाकर एंड होती हो कहीं पर, पता नहीं है ठीक से दिख रहा है कैमरे में या नहीं। ये रेखा बीच में जाकर एंड होती होगी। तो आप उन लोगों में से हो जो किसी भी बात को बहुत गहराई से जानना देखना चाहते हो, उसके बाद ही एक्शन लेना चाहते हो। उनमें से नहीं हो कि तुरंत कोई बात सुनकर एक्शन ले लिया।
Okay, so that's why शुरुआत में अगर कोई आपको देखेगा तो आप बहुत ही प्रैक्टिकल लगोगे, क्योंकि प्रैक्टिकल आप रहते हो चीज़ों के प्रति। लेकिन जब गहराई से उसे समझ जाते हो और आपको वहाँ सच्चाई दिखती है तो आप इमोशनल हो जाते हो उन लोगों के लिए, उस परिस्थिति के लिए। That's why ये दो तरीके की पर्सनालिटी है लोगों के सामने। आप हो सच में प्रैक्टिकल <laughs> जब तक आप किसी भी चीज़ में अंदर तक जाते नहीं हो। जब आप बहुत उसमें डीप चले जाते हो, जैसे कि कोई भी व्यक्ति आपके सामने आकर रोएगा, आपको इतना कुछ खास असर नहीं होगा, क्योंकि आपके मन में ये चीज़ चलती रहेगी कि पता नहीं ये सही बोल रहा है या फिर नहीं। पता लगाते हैं। जब आप पता लगाओगे और सच में वो व्यक्ति अगर आपको तकलीफ में दिखता है, फिर आपको भी उसके लिए उतनी तकलीफ होगी और उसके लिए लड़ोगे आप। आपका नेचर वो है। I don't know कि आपको कितने लोग समझ पाते होंगे। ऐसा है आपके साथ। सच्चाई बहुत ज़रूरी है आपके लिए, आपके लिए, and that's why I think आपने क्लैरिटी को मैनिफेस्ट किया और क्लैरिटी आपको मिल भी रही है। अगर आप देखोगे वो सीधा एट ऑफ सोर्ड्स के साथ में एक कार्ड आया है क्लैरिटी का। सो, किसी तरीके का कंफ्यूजन है आपको about your personal life and about your career, तो उसके प्रति आप क्लैरिटी चाहते हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, वो क्लैरिटी आपको मिल रही है आने वाले समय में, और आपको मिल भी जाती है, वैसे भी मिल जाती है। मतलब मैं आपके पर्सनालिटी की बात कर रही थी, वहाँ से भी मुझे मैसेजेस रिसीव हो रहे थे कि आपको क्लैरिटी चाहिए होती है लाइफ में और कैसे भी करके भगवान आपको दे भी देते हैं। अगर कोई आपसे झूठ बोलता है तो उसका झूठ खुद ब खुद खुल जाता है आपके सामने। हाँ, कुछ केसेस में ऐसा होता होगा कि जल्दी होता है, कुछ केसेस में थोड़ा देरी से होता होगा, लेकिन होता तो है। और आपका थोड़ा नेचर भी वैसा है कि आप ऑब्जर्व करते हो चीज़ों को। लोग आपको बोलते भी होंगे कि अरे यार सीआईडी में चले जाता तो अच्छा रहता, ऐसा वो नेचर है आपका। सो आपके इस नेचर के चलते, आपके स्वभाव के चलते, जानकर या अनजाने में जो भी है, आप क्लैरिटी मैनिफेस्ट कर रहे हो, क्लैरिटी आपको बहुत जल्दी मिल रही है। सिचुएशंस क्या हो सकती हैं वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए आपसे कितना रेजोनेट होता है। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको भी जॉब करना है हाल फिलहाल में, कैसे भी करके, क्योंकि आपको लग रहा है बहुत नीड है इसकी, अभी और ज़्यादा आप वेट नहीं कर सकते। तो कौन सी जॉब करी जाए जहाँ पर आपको लंबा फ़ायदा हो। जैसे कई बार ऐसे ऑप्शंस भी हमें मिलते हैं कि भाई छः महीने तक की आपकी जॉब है, उसके बाद पता नहीं क्या होगा, हो सकता है आपको इस कंपनी से बाहर जाना पड़े, या आपकी यहाँ पर जॉब है लेकिन ऐसे हम आप परमानेंटली रहने वाले हो ऐसा हम कोई आपको ऐसे कोई गारंटी नहीं दे सकते एज सच। ठीक है, देखेंगे कैसा क्या काम है आपका, उसके आधार पर आगे प्लानिंग करी जाएगी, है ना। तो इस तरीके के ऑफर्स हो सकता है आपको मिल रहे हों, लेकिन आपको ये ऑफर्स नहीं जम रहे हैं क्योंकि आपको future का सोचना है। आप चाहते हो कोई ऐसी जॉब मिले जहाँ पर आप स्टेबल हो जाओ। इस जॉब में आने के बाद आप अपना घर खरीद लें, अपने लिए जो भी आपकी बेसिक नीड्स हैं उनको आप पूरा कर सकें, अपने माँ बाप को गर्व महसूस करवा सकें कि भाई उन्होंने आ, वो आपको इस दुनिया में लेकर आए हैं, उन्होंने आपके लिए जो भी सेक्रीफाइसेस करे हैं, जो भी जितनी भी बारी कॉम्प्रोमाइज़ किया है तो वो सफल हुआ है। तो आप कुछ ऐसा करना चाहते हो, लेकिन वैसा जॉब अपॉर्चुनिटी या प्रपोजल आपको नहीं मिल रहा। उसको लेकर परेशान हो कि कहाँ, किसके पास और कैसे जाना चाहिए या किससे बात करनी चाहिए जिससे कि आपकी इच्छा पूरी हो। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि कई सारे ऑप्शंस हैं और हर एक ऑप्शन में कुछ कुछ तो आपको आ, दिक्कत है। जैसे कहीं पर जो मैंने आपको कहा टाइम लिमिट का हो सकता है, कहीं हो सकता है कि सब कुछ अच्छा है लेकिन जो स्टाफ है वो अच्छा नहीं है और आपको इस बारे में पता है कि अगर आप वहाँ जाओगे तो बहुत टॉक्सिसिटी आपको फेस करनी पड़ेगी। तो इसको लेकर आप परेशान हो कि क्या मुझे टॉक्सिसिटी फेस करनी चाहिए क्योंकि मेरी जो नीड्स हैं उन्हें पूरा करना है। तो कई बार ऐसे बोलते हैं ना कि भाई थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ कर ले, पैसा चाहिए तो यार थोड़ा बहुत सह ले। तो उसकी भी क्लैरिटी चाहिए कि मन की सुननी है कि दिमाग की सुननी है। कुछ लोगों का ऐसा हो सकता है कि आप जहाँ पर जॉब कर रहे हो वहाँ जॉब करके खुश नहीं हो, चेंज करना चाहते हो, कंपनी चेंज करना चाहते हो। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपके ऑफिस में कोई तो एक मेल पर्सनालिटी है, एक फीमेल पर्सनालिटी है, दोनों ही आपके विरोध में हैं, दोनों ही आपसे किसी ना किसी बात पर झगड़ते हैं, या फिर एक जो व्यक्ति है वो झगड़ता नहीं है बट मैनिपुलेट करता है, दूसरा व्यक्ति तो झगड़ता है छोटी छोटी बातों पर। और बाकी का भी जो माहौल है देखकर आपको लगता है कि जब आप इस कंपनी में गए थे उस वक्त जो सच्चाई थी, जो ईमानदारी थी, अब वो बची नहीं है। तो अब आप इससे बाहर निकलना चाहते हो। और ये मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा है उन लोगों के लिए जो कि शायद मेडिकल फील्ड से हैं, दवाइयों का कुछ लेना देना है ऐसा, तो लगता है आप वहाँ से बाहर निकलना चाहते हो कैसे भी करके। बट वही है कि दूसरा जॉब मिलेगा या नहीं, दूसरी कंपनी मिलेगी या फिर नहीं, ये चीज़ हो जाती है। तो उसको लेकर कंफ्यूजन है कि क्या करना चाहिए, क्या सही रहेगा, इसी कंपनी में रहना सही है, आगे चलकर चीज़ें ठीक हो जाएंगी, या फिर दूसरी कंपनी में मुझे जाना चाहिए, अब यहाँ का साइकिल एंड हो गया। बहुत से लोगों का ये भी कंफ्यूजन हो सकता है कि भाई हम जॉब करें या बिजनेस करें। अब कुछ लोग देखते हैं आपकी कुंडली या बर्थ चार्ट तो बोलते हैं जॉब करो, कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं आप, आप बिजनेस करो वो बेटर रहेगा, आपका डेस्टिनी नंबर कहता है कि बिजनेस करना चाहिए। अब बिजनेस तो हम कर लें, लेकिन अब कोई सलाह देने वाला नहीं है, क्योंकि बिजनेस में क्या हो जाता है कि जब तक आपकी फैमिली से कोई नहीं है ऐसा जिसने पहले बिजनेस किया हो, उन लोगों को इतनी हिम्मत नहीं अंदर से आती।
क्योंकि उनको एबीसीडी पता ही नहीं है। ऐसा हो जाता है कई बार। तो उसको लेकर क्लैरिटी आपको चाहिए होगी कि भाई क्या करना चाहिए, करियर को लेकर क्या करना चाहिए। कुछ लोगों के लिए ऐसा भी हो सकता है कि आपको जो जॉब मिल रही है वो वैसी है जैसे कि आप चाहते थे, लेकिन बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है। अब जिम्मेदारियां हैं आपके ऊपर तो वो पैसा चाहिए। अब मन का तो जॉब मिल रहा है जहां पर आप संतुष्ट होकर काम करोगे, लेकिन पैसा नहीं है, फिर क्या करें। तो इस तरीके की चीज़ें कहीं ना कहीं आपके आसपास हो सकती हैं। सो उससे जुड़ी क्लैरिटी आपको चाहिए। आप मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपको क्लैरिटी मिल भी रही है। हो सकता है कि अगस्त के महीने में आपकी ये विश पूरी हो जाए, और यहाँ पर तो वन ही है, तो हो सकता है कि पहले डेट से ही या पहले हफ्ते से ही आपको क्लैरिटी मिलना शुरू हो जाए और आपका काम बनने लग जाए। ये जो क्लैरिटी आपको चाहिए ना, ये आपके रूट से जुड़ी हुई है। अगर आप इस कार्ड को देखोगे, इसमें रूट चक्रा के बारे में बात हो रही है और यहाँ पर भी कहीं ना कहीं वही एनर्जी आ रही है, ठीक है। सो ये जो आपकी समस्या है ना, ये आपकी जड़ से है। जड़ से मतलब ये बचपन से है, और हो सकता है कि आपके पेरेंट्स में भी हो, हो सकता है कि आपके डीएनए में हो। जो हम बात करते हैं कि पास्ट लाइफ से ये चीजें चलती चली आती हैं, ओके, ऐसा बोलते हैं कि पास्ट लाइफ में कहीं पर कंफ्यूज्ड आप रहे, या कोई कर्म आपने कंप्लीट नहीं कर पाया, या दूसरों को आपने बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट किया, उनको अंधेरे में रखा, तो वो चीज़ आपके साथ भी चलती चली आती है पीढ़ियों दर पीढ़ियाँ। मतलब दूसरा जन्म हो जाएगा ना, तब भी वो चीज़ कहीं ना कहीं आपके साथ चिपकी जाती है। तो ये रूट से है। तो अगर आपको इस बारी क्लैरिटी मिल जाती है, और अगर आप आगे से ये डिसाइड कर लेते हो कि कोई भी फैसला लेना है, मैंने खुद अपने दम पर ही लेना है और मुझे बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाना है या बहुत सारे लोगों से बात नहीं करनी है, ये मेरी जिम्मेदारी है, मैं अपने दम पर ये काम करूंगी या करूंगा, तो ये जो साइकिल है ना, ये एंड हो जाएगा गाइस। ये सलाह मैं आपको दे रही हूँ। बेशक आपने मांगी नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि डिसीजन लेना कितना दर्दनाक हो जाता है कई बार, जब हमारे सामने कई सारे ऑप्शंस हो और जब हमारे सामने कोई भी ऑप्शन ना हो। ओके, तो बहुत मुश्किल होता है। ऐसे बोलने जाओ तो लगता है इसमें क्या है, ले लेते फैसला, लेकिन जिनके सामने ये परिस्थिति बनती है उनसे पूछो, उनको कितना डिप्रेशन होने लग जाता है कि क्या करें क्या नहीं। Because उनके माइंड में ये चल रहा होता है कि मुझे कुछ ऐसा करना है जो स्टेबल रहे, मुझे बार बार परिवर्तित ना होना। जैसे आप ऐसे मान लो, आपको अगर कोई बोलता है आपको घर खरीदना है और सारा इन्वेस्टमेंट जो भी है आपका उसी में चला जाएगा, ओके, अब आप क्या करोगे, आप बस एक नज़र में देख के घर ले लोगे क्या? लोकेशन वगैरह चेक नहीं करोगे? लोकेशन चेक करोगे, आसपास के लोग कैसे हैं चेक करोगे, फिर ही घर खरीदोगे। क्यों? क्योंकि आप बार बार ये चीज़ नहीं कर सकते।
अब आप बोलोगे वो तो घर खरीदना है, वो तो बड़ी चीज़ है, ये तो जॉब है, हम छोड़ सकते हैं। बट जिन लोगों को डिसीजन लेने में दिक्कत होता है ना, उनको इतना बड़ा ही भार लगता है। जैसे आप कोई घर खरीदो और फिर अगर आपको सूट नहीं किया, फिर आपको दूसरा घर खरीदना है, तो पहले इसको बेचना है, डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं, उसके बाद कोई मिलेगा ऐसा कस्टमर जो अच्छे दाम में आपका घर खरीदे, उसके बाद आप जाओगे, शिफ्ट करोगे, मजाक है क्या, हलवा नहीं है, राइट। तो जो डिसीजन नहीं ले पाते हैं ना छोटी छोटी चीज़ों में भी, उनको भी इतना ही बड़ा बोझ लगता है। तो वही है आपके साथ। सो यहाँ पर आपको क्लैरिटी मिल रही है आने वाले दिनों में। तो ये आप मैनिफेस्ट कर रहे हो जानकर या अनजाने में, आप कहीं ना कहीं आपके माइंड में चीज़ चलती रहती है, मुझे क्लैरिटी चाहिए, मुझे क्लैरिटी चाहिए, मुझे क्लैरिटी चाहिए, तो वो क्लैरिटी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, वो आपको मिलने भी वाली है, ठीक है। आपका थर्ड आई चक्रा ओपन होगा। और मैंने एक चीज़ आपको और बता दी कि जीवन में कभी भी ये सिचुएशन बने तो आप इसको फेस करो, इससे डरो मत। अगर आप डरोगे डिसीजन लेने से, जैसे कि आपके मन में ये भावना एक डर है कि आ, ये सिचुएशन मेरे सामने ना बने जहां पर मुझे फैसला करना पड़े, तो ये सिचुएशन बार बार आएगी। आप इसको सेलिब्रेट करना शुरू करो कि ठीक है मैं रिस्क लूंगी या रिस्क लूंगा, तो ये ना बंद हो जाएगा। दूसरा जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो चीज, वो है एक तो आपकी cleansing, healing, healing and cleansing, यानी कि ऑरा की क्लींजिंग, ऑरा की हीलिंग। ऐसे मान लीजिए अगर आपको ऐसा लगता है कि जो आपके आसपास के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा आपसे फ्रस्ट्रेट होते हैं, चिढ़ते हैं, जलते हैं, आपके लिए बुरा बोलते हैं, आपकी बात को आ, किसी और दिशा में लेके चले जाते हैं, मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती है। आप बोल रहे हो इस दिशा का कुछ, उनको उस दिशा का समझ आ रहा है, ये बहुत होता है और इससे आप बहुत ज़्यादा परेशान हो। तो कई बार आपके मन में ये चीज़ आती होगी, अब वो जानकर आए या अनजाने में, कि मेरे में ऐसा क्या दोष है जिसकी वजह से ये सारी परेशानियां मुझे झेलनी पड़ती हैं, क्यों लोगों को मैं बुरी लग जाती हूँ, क्यों लोगों को मेरी बात बुरी लग जाती है, क्यों मेरे होने से लोगों को इतना तकलीफ है, मैंने ऐसे क्या कर दिया। एक्चुअली आपने ऐसा कुछ भी नहीं कर दिया। आप सच बोलते हो, आप मन के बहुत अच्छे हो, दूसरों की हेल्प करना चाहते हो, जस्टिस लवर हो, बट क्योंकि आपका ऑरा वीक है या फिर हो सकता है कि आपकी किसी तरीके की हीलिंग जो कि इनकम्प्लीट रह गई है, उसकी वजह से इस तरीके के लोगों को आप अट्रैक्ट कर रहे हो। और ये पास्ट लाइफ से भी हो जाता है कई बार, ठीक है। पास्ट लाइफ के ऐसे लोग आपको मिल जाते हैं जिनका, जिनके साथ में आपका कनेक्शन अच्छा नहीं रहा था, तो वो रिवेंज लेने के पर्पज से या आपको कष्ट देने के पर्पज से आपके जीवन में आ जाते हैं, ऐसा भी हो जाता है कई बार। तो यहाँ पर आपकी क्लींजिंग एंड हीलिंग भी होगी, यानी कि और आपका क्लींस होगा। आप चाहे वो खुद से आप करें, चाहे कोई आपको इसके बारे में बताने के लिए आ जाए या आपको हेल्प करने के लिए आ जाए। जैसे कि यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स है, थ्री ऑफ कप्स सेलिब्रेशन की बात करता है, कम्युनिटी की बात करता है, फ्रेंड्स की बात करता है, ऐसे रिश्तों की बात करता है जिनके साथ में आपका सोल कनेक्शन है। यानी कि अभी तक जितने लोगों से आप मिल रहे थे वो कहीं ना कहीं आपके अपोजिट थे, जिनको हम एनिमीज कह सकते हैं, चाहे इस जन्म के हों चाहे पास्ट लाइफ के हों। अब आपको ऐसे लोग मिलने वाले हैं जो आपकी सोल फैमिली के हैं, ओके, समझ रहे हो? ऐसे लोग मिलने वाले। तो अभी तक आप अकेले थे और सामने कई सारे लोग थे जो आपको डिमोटिवेट कर रहे थे, आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे थे, आपको हर्ट कर रहे थे, आपको आपके स्थान से हटाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन आपकी टीम में आप अकेले थे और वो वाली टीम बड़ी थी। अभी क्या हो रहा है कि आपकी टीम में बिल्कुल आपके जैसे लोग, यानी कि आपकी सोल फैमिली के लोग आ रहे हैं। अब जब फाइट होगी ना तो टफ होगी, यानी कि यहाँ पर आप कमजोर नहीं पड़ेंगे, यहाँ पर आपको हिम्मत मिलेगी। सो, एक तो आपका ऑरा भी क्लींस हो जाएगा, आपकी हीलिंग भी हो जाएगी, जो मन में दर्द है, तकलीफ है वो भी दूर होगा, क्योंकि आप अकेले नहीं रहोगे। साथ ही साथ जो फाइट है लोगों से, अभी ऐसी वाली फाइट नहीं है कि बाल खींच रहे हैं, एक दूसरे को तमाचा मार रहे हैं, तलवारों से लड़ाई हो रही है, वो नहीं, ये अंदर की फाइट है, राइट। सामने वाला बड़े प्यार से आपसे बात कर रहा है और उसने कुछ तो ताना मार दिया, जो तीसरा बैठा होगा उसको समझ भी नहीं आता है, राइट। आपको समझ आ रहा है कि इसने मेरे को क्या ताना मारा। ये वाली लड़ाई, अंदर की लड़ाई जो कोल्ड वार कहते हैं, राइट, तो वो चलता है। तो वहां पर आपको सहयोग करने के लिए यहाँ मैं देख रही हूँ आपकी टीम बन रही है, कुछ लोग ऐसे मिल रहे हैं जो आपको सपोर्ट करेंगे, आपकी हीलिंग भी करेंगे, क्लींजिंग भी करेंगे। तो ये भी कहीं ना कहीं आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। हो सकता है कि आप कई बार ये बोलते हो मदर universe को कि काश मेरे भी कुछ ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जिन पर मैं आंख बंद करके भरोसा कर पाती या कर पाता। जैसे मूवीज में दिखाते हैं ना, जय वीरू और सीता गीता तो बहनें थी, लेकिन हाँ जो बॉन्डिंग थी उनके बीच, तो वो बॉन्डिंग कहीं ना कहीं आपको चाहिए कि यार मेरे भी कुछ फ्रेंड्स ऐसे होते, तो वो फ्रेंड्स, वो कम्युनिटी आपको मिलने वाली है। अच्छा, कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पर कहना पड़ेगा कि हो सकता है कि ये मानवीय रूप में हो, कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये एंजल्स हों। जब एंजल्स होंगे तो ये काम तो आपके बनवाएंगे, लेकिन बेशक आपको सामने से दिखेंगे नहीं, इनकी एनर्जी आपको महसूस हो सकती है बट दिखेंगे नहीं। बट इनके होने से आपका ऑरा जो है क्लींज होगा। एक तो ऑरा क्लींज होने से ये हो जाता है कि लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट होना शुरू कर देते हैं। जैसे जब ऑरा के साथ में दिक्कत होती है ना तो लोग आपसे दूर भागते हैं, आपसे बात नहीं करना चाहते, कम्युनिकेट नहीं करना चाहते। लेकिन जब ऑरा आपका क्लींज हो जाता है तो यही लोग आपसे चिपकते हैं, आपके पीछे पीछे भागते हैं। तब आपको भागना पड़ता है कि यार ये तो कॉल करते हैं, रखते ही नहीं है फ़ोन, या ये इनको तो हर वक्त में ऐसे मीटिंग करनी है, क्या है, ऐसा हो जाता है। ये भी यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आपका जो सोलर प्लेक्सस चक्रा है वो कहीं ना कहीं और ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है, यानी कि कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा एंड करेज भी आपके अंदर आएगा। कोशिश करें कि इस महीने, अगस्त के महीने में आप येलो कलर का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें, और चाहें तो जो येलो चंदन आता है उसका आप एक छोटा सा बिंदी रख सकते हो माथे पर, या फिर आप चाहो तो जो सिट्रिन है, येलो सिट्रिन, वो पहन सकते हो, वो बहुत अच्छे से आपके लिए काम करेगा।
येलो कलर बूस्ट करता है हमारी एनर्जी को। ओके, सनलाइट जब हम दिखाते हैं या जब हीलिंग कर रहे होते हैं तो हम इसी कलर को मैनिफेस्ट करते हैं कि गोल्डन लाइट या येलो कलर का जो लाइट है वो हमारे ऊपर गिर रहा है और हमें क्लींस कर रहा है, राइट। मानते हैं ना सोना सबसे ज़्यादा पवित्र है, वो चीज़ है, तो बहुत पावरफुल होता है। तो इस कलर को जितना ज़्यादा आप यूज़ करोगे अगस्त के महीने में और आगे भी, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तीसरा जो यहाँ पर मैं देख रही हूँ आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो वो है अबाउट योर पास्ट। आप चाहते हो अपने पास्ट को पूरी तरीके से भूलना, आप चाहते हो नई शुरुआत करना, पूरे विश्वास के साथ कुछ ऐसा करना जिससे कि जो पास्ट में आपसे गलतियां हुई हैं उनकी वजह से जो आपके परिवारजनों को दुख हुआ है, आपके फ्रेंड्स को दुख हुआ है, उस दुख को आप मिटा सकें और जो गलती आपने करी है उससे भी ज़्यादा कुछ बड़ा बेहतर आप करें जिससे कि वो गलती छिप जाए। आप कोई ऐसा अवार्ड लेकर आना चाहते हो अपने घर वालों के लिए, आप कुछ ऐसा कोई बड़ा काम करना चाहते हो जिससे दुनिया को आप पर गर्व हो और उनकी ज़िंदगी बदल जाए, पलट जाए, कुछ ऐसा आप करना चाहते हो तो वो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, वो चीज़ें भी यहाँ पर होती हुई नजर आ रही हैं। कुछ विचार भी आपके बदल रहे हैं। कुछ लोग ये भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि कुछ आ, शब्दों के प्रति डेफिनेशन आपका चेंज हो, जैसे love. हो सकता है पहले आप प्रेम के प्रति कुछ और धारणाएं रखते हो, अभी आप चाहते हो कोई और धारणा रखना, राइट। तो उस तरफ भी आपकी कोशिश जारी है। जैसे कि पहले आपके लिए प्यार का मतलब था कि आप किसी के लिए कुछ करो, सामने वाला आपके लिए करे। अभी हो सकता है प्यार की डेफिनेशन चेंज हो रही है, आप सोच रहे हो कि प्यार वो है जहां पर आप दूसरों को कुछ देते हो लेकिन दूसरों से एक्सपेक्ट नहीं करते। या फिर आ, आप पहले ये सोचते थे कि प्यार का रिश्ता या शादी का रिश्ता यही होता है जैसे कि मूवीज में दिखाते हैं, जैसे बुक्स में पढ़ते हैं, बट अभी आपको लग रहा है कि रियलिटी इससे थोड़ा अलग है। तो अब मुझे इस रियलिटी के साथ में खुद के विचारों को बिठाना पड़ेगा। ये आप हो सकता है मैनिफेस्ट कर रहे हो, क्योंकि वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है, जैसे कि आप अपना जो परसेप्शन है चीज़ों के प्रति चेंज कर रहे हो कि रियल लाइफ में हम किसी भी हिल स्टेशन पर जाकर या बर्फीली पहाड़ी पर जाकर डांस नहीं करते हैं अपने पार्टनर के साथ। हमें देखना पड़ता है कि जो बिल्स हैं उन्हें कैसे चुकाना है, हमें देखना पड़ता है व्यवहारियों को कैसे खुश रखना है, पास पड़ोसियों को कैसे खुश रखना है, हमें देखना होता है बच्चों को स्कूल भेजेंगे तो क्या-क्या तैयारियां करनी पड़ेंगी, स्कूल का क्या खर्चा होता है। तो सिर्फ वो गाना बजाना नहीं होता है, ये बहुत कुछ है लाइफ में।
और जो आपको यहाँ पर सपोर्ट करे वो आपको प्यार करता है। जो आपके लिए गिटार बजाए हमेशा वही आपको प्यार नहीं करता, राइट? तो परसेप्शन चेंज करने को लेकर हो सकता है आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, क्योंकि ये एक बड़ी चीज़ है। आप बचपन से जो चीज़ देखते आए हैं उसके प्रति वैसी आपकी कंडीशनिंग हो जाती है। फिर जब आपको वो चीज़, वो विचार चेंज करना पड़े तो बड़ा मुश्किल होता है। तो वो मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि आप मैनिफेस्ट कर रहे हो कि कैसे भी करके आपके जो विचार हैं वो इसके प्रति बदलें, अदरवाइज बड़ा मुश्किल हो जाएगा जीवन जीना आपके लिए, ऐसा आपको लगता है। और देख लेते हैं यहाँ पर क्या है आपके लिए। एक चीज यहाँ पर और भी मुझे लग रही है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो आपके फेथ को लेकर, ये कि आ, मैं जो भी मांगूँगी universe मुझे देगी, अगर देती है तो universe है, नहीं तो वो नहीं है। शायद ये जो परसेप्शन है ये भी आपका चेंज हो रहा है कि मेरा काम है एक्शन लेना, रिजल्ट जो है universe अपने तरीके से देगी और मुझे उसे स्वीकारना है। Fear, dream, work, again yellow colour है। हो सकता है कि आप ये भी मैनिफेस्ट कर रहे हो कि आपका जो सपना है आपके करियर को लेकर, आपके प्रोफेशनल लाइफ को लेकर, वो कहीं ना टूट जाए। ये इस डर में आप जी रहे हो, तो इसे भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो कि वो ना टूटे और उसके प्रति जो भी आ, संभावनाएँ हैं या कोई ऐसा मैसेज है जो आपको अलर्ट कर सके तो वो आपको मिलता रहे टाइम टू टाइम। क्योंकि जो आप ट्राई कर रहे हो, जहां पर आप अपना करियर बना रहे हो या जिम्मेदारियां पूरी कर रहे हो, बड़ा मुश्किल है। एक संकरी सी गली है जहां पर आपको गुजर के जाना है और जीरो से स्टार्ट करना है, तो उसके प्रति थोड़ा डर है कि पता नहीं ये काम आप करोगे, जिम्मेदारी उठाओगे तो पूरी हो पाएगी या फिर नहीं। मैनिफेस्ट कर रहे हो कि पूरी हो जाए, परमात्मा आपका साथ दे, universe आपका साथ दे, ये मैनिफेस्ट कर रहे हो तो हाँ उसकी भी क्लैरिटी मिलेगी और उसके प्रति भी गारंटी आपको मिलेगी कि हाँ आप सेफ हो। यहाँ पर आपके लिए कार्ड आता है विक्ट्री का। सो विक्ट्री तो श्योर है, विक्ट्री आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, विक्ट्री आपको मिलेगी। प्यार और सम्मान भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो तो उसके भी मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ऑल अकॉर्डिंग टू प्लान, सब कुछ आपके प्लान के हिसाब से ही आगे बढ़ेगा क्योंकि आप ये मैनिफेस्ट कर रहे हो। कंफ्यूजन, अभी बहुत कंफ्यूजन है, that's why सबसे पहले क्लैरिटी का कार्ड आपके लिए आया था।
सो ये सब कुछ आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं गाइस। क्लैरिटी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, क्लैरिटी मिलेगी। क्लींजिंग आप चाहते हो, आपकी क्लींजिंग होगी। health भी आपकी सुधरेगी। अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा आपने गेन किया है या कुछ टॉक्सिन्स हैं आपके बॉडी में, उसको क्लींस करना चाहते हो, उसकी भी क्लींजिंग हो, होगी। हो सकता है कि आपका एक नया डाइट प्लान बने, आपको कुछ एवरी डे कोई जूस या सूप आपको पीना पड़े या कुछ हर्ब्स आपको लेनी पड़े, वो मैनिफेस्ट कर रहे हो कि क्या कौन से हर्ब्स, कौन सी मेडिसिन या कौन सा डाइट प्लान आपको अच्छे से सूट करेगा, आपके लिए फेवरेबल होगा, तो उसकी भी क्लैरिटी आपको मिलेगी। एक अच्छा डाइट प्लान मिलेगा, आपका ऑरा भी क्लींस होगा, बॉडी भी क्लींस होगी। साथ ही साथ यहाँ पर आप अपने पास्ट को भूल कर कुछ नया कर भी पाओगे, क्योंकि वो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो। काम के लिए जो आपके ड्रीम्स हैं वो भी पूरे होंगे, एग्जैक्टली जैसी आपकी प्लानिंग है वैसी चीज़ें आगे बढ़ेंगी और आपको विक्ट्री भी मिलेगी। साथ ही साथ आपका विश्वास भी पक्का होगा, आपके घर वालों को गर्व भी होगा आप पर, और आपका परसेप्शन भी कई चीज़ों के प्रति चेंज होगा। सो ये सब कुछ है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं गाइज और क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर है लीडरशिप, तो लीडरशिप की एनर्जी में आप बहुत जल्दी आने वाले हो। सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। आई होप कि आपकी रीडिंग पसंद आई हो, इससे क्लैरिटी मिली हो। अगर पसंद आई है तो ज़रूर से इसको लाइक करें एंड शेयर करें, सब्सक्राइब करें, मुझे बताएं भी। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने चूज किया है फीदर्स के कार्ड को तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है। I hope यहाँ पर कार्ड्स दिखाई दे रहे हैं, थोड़ा सा अंधेरा अंधेरा लग रहा है। चलिए तो ऑरेकल से हम शुरू करेंगे। लेट्स सी आप क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं। Okay, attraction, alright, focus, productivity, okay. और देखते हैं यहाँ पर है bottom of the deck hope, hope का कार्ड है। देन देख लेते हैं और क्या है इस वाले डेक से।
ऑल राइट, क्या कर रहे हैं आप लोग? मैनिफेस्ट कर रहे हैं अबंडेंस को। ओके जी, और देखते हैं क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप लोग। मेरी family healing. Okay, bottom of the deck क्या है? Manifestation. Double eight and eight, triple eight हो गया। यहाँ से देख लेते हैं क्या मैनिफेस्ट किया जा रहा है भाई। ऐसे हो जाओ, चलो। The Wheel of Fortune, okay. <laughs> और देखते हैं क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप लोग। Nine of coins, hmm, king of swords, clear cut messages हैं, और king of wands. Okay okay ji, ace of coins, यहाँ पर भी रूट चक्रा की एनर्जी है जी। हम्म, इस वाले डेक से देखते हैं। एक्सपेंशन, आ, ये देख लीजिए, इसको यहाँ रख देते हैं, चलो। और एक कार्ड होना चाहिए, acceptance. Okay, hmm, just a minute. All right guys, तो शुरू करेंगे रीडिंग हम राशियों से, बर्थ डेट एंड मंथ से, ठीक है। सो बर्थ डेट की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर बर्थ डेट्स मुझे दिखाई देती हैं, एक तो nine, nineteen, eight, seventeen, twenty six, six, five, seven, ten, ten मैंने बोला था, टेन एंड ट्वेंटी सिक्स भी यहाँ पर मुझे दो बार ही दिखा फॉर सम रीज़न, हो सकता है डेट आपके लिए सिग्निफिकेंट हो। Then we have three, thirty, एंड थर्टीन दिखा मुझे, थर्टीन। तो ये डेट्स हो सकते हैं। मंथ्स की अगर मैं बात करूं, अक्टूबर है, अक्टूबर सितंबर है यहाँ पर, जुलाई है, मार्च, मई, अप्रैल, फरवरी, ये मंथ्स हैं। राशियां लिब्रा, स्कॉर्पियन एनर्जी भी है। हो सकता है कि आपका सन मून साइन से ऐसा हो कि तुला राशि हो और वृश्चिक राशि भी हो। मेष, कैरीज हो सकते हो, एंड कैप्रिकॉन, लियो, सैजिटेरियस दो बार ही मुझे दिखा, तो ये आपकी राशियां हो सकती हैं, ठीक है। लीना करके मुझे नाम यहाँ पर दिखाई दिया, लीना, सौम्या, सुमन, इस तरीके के नाम है। एनीवेज, तो अगर आपसे ये रेजोनेट करता है अच्छी बात है, नहीं करता है तब भी कोई बात नहीं है, एनर्जी आपसे रेजोनेट करनी चाहिए। सो, थोड़ा मैं आपकी पर्सनैलिटी के बारे में बताऊं। सो पर्सनैलिटी की अगर मैं बात करूं, आप उन लोगों में से हो जिनको पूरी क्लैरिटी है कि उनको एक्चुअली क्या चाहिए लाइफ में। आपको चाहिए अबंडेंस, आपको चाहिए वेल्थ, पैसा आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आपको लगता है अगर आपके पास पैसे हैं सब कुछ आपके कंट्रोल में है, अगर पैसे नहीं हैं तो चीज़ें बिगड़ेंगी ही बिगड़ेंगी। पैसे का महत्व है मतलब ये नहीं है कि रिश्तों का महत्व नहीं है, रिश्तों के प्रति चाह नहीं है, रिश्तों की रिस्पेक्ट नहीं है, ऐसा नहीं है, वो सब कुछ है। एक्चुअली जो ये जो पैसे को लेकर ये जो उत्साह है, पैसे को लेकर ये जो चाह आपके मन में जागी है ना, ये कहीं ना कहीं आपकी फैमिली के चलते है। आपने बहुत बुरा टाइम देखा है आपके बचपन में, आपने अपने पापा को सफ़र करते देखा होगा, आपने अपने मम्मा को सफ़र करते देखा होगा, जब वो जॉब करते थे या बिजनेस करते थे तो अच्छा बुरा टाइम देखो सभी के जीवन में आता है। कोई भी इस दुनिया में ऐसा नहीं है जिसका अच्छा टाइम चलता ही रहे या बुरा टाइम चलता ही रहे, ठीक है। तो कितना भी बड़ा बिजनेस हो, कितना भी बड़ा आपका अच्छा जॉब हो, कभी तो उतार चढ़ाव आते ही हैं। तो जब वो उतार चढ़ाव रहे हैं, चढ़ाव में तो क्या, उतार में आपने कई बार देखा है कि उन लोगों ने बहुत कुछ फेस किया है, राइट। अपना अपने जो नीड्स थी उस उनके साथ में कॉम्प्रोमाइज़ किया, कई बार सेक्रीफाइस किया आप लोगों के लिए, बच्चों के लिए। तो वो सारी चीज़ें आपने देखी है कि लोगों का कैसे नज़रिया बदल जाता है। जब आपके पास पैसा नहीं होता तो लोग आपको बिल्कुल भी रिस्पेक्ट करना बंद कर देते हैं। पैसा है तो आप भले उनको सामने से गाली दे दो, वो गालियां भी उनको बड़ी मीठी लगती हैं। अरे साहब ने गाली दी, अरे सेठ ने गाली दी, ऐसा बोलते हैं लोग। लेकिन जब आपके पास पैसे नहीं हैं और आप उनको कितना भी नमस्ते नमस्ते करो, कितना भी आप उनको रिस्पेक्ट करो, सामने से कई लोग ऐसे हैं जो कुछ नहीं समझते, ऐसे साइड में आपको कर देते हैं, राइट? कई बार बहुत गंदा बोलते हैं, कई बार आपको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं। तो इस वजह से आपके मन में ये है विचार कि पैसा बहुत इंपॉर्टेंट है, पैसा मुझे चाहिए। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि पैसा अगर आपके पास ढेर सारा आ जाता है आप अपने ऊपर ही खर्च करोगे, नहीं, आप फैमिली को च-, लेकर चलने वाले लोगों में से हो, जिनको आप अपनी फैमिली मानते हो उन पर ही खर्च करोगे। अपने लिए आपको लगता है क्या है, मुझे एक अच्छा कमरा चाहिए, बेड चाहिए और खाने पीने का सामान है और बस इतने में तो जितना थोड़ा अगर आपको मिलता है उतने में काम चल जाएगा। ज़्यादा की बात हम कब करते हैं? जब हम ये चाहते हैं कि हम अपने घर वालों की भी इच्छाओं को पूरा करें, राइट? उन्हें गर्व महसूस हो हम पर कि देखो हमने अपने बच्चे को क्या बनाकर तैयार किया, आज ये हमारी हर एक इच्छा को पूरा कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपके केस में पता है मैं क्या देख रही हूँ? आपके केस में तो ये देख रही हूँ कि फैमिली, अपनी फैमिली छोड़ो, आप और भी लोगों को हेल्प करना चाहते हो। जैसे चैरिटी वगैरह में भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आपको लोगों की हेल्प करनी है, खाना खिलाना है, अच्छे कपड़े पहनाना है। कोई भी व्यक्ति आपके घर से घर पर आता है कुछ लेने के लिए तो खाली हाथ ना जाए, वो वाले विचार हैं आपके। तो इसलिए आपको पैसा चाहिए। तो क्लैरिटी है, आपको पता है आपको पैसा चाहिए, पैसा है तो आप बहुत कुछ हैंडल कर लोगे, पैसा नहीं है तो फिर दिक्कत होती है, पैसा नहीं है तो मूड भी नहीं बनता आपका कुछ भी नया काम करने के लिए, किसी से बात करने के लिए। आप हो सकता है बहुत ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ भी घूमना फिरना आपका नहीं होता हो जब आपका काम नहीं बनता। मान लो आप कोई बिजनेस कर रहे हो, अगर आपका अच्छा प्रॉफिट नहीं हुआ आपका मन खराब हो जाता है, यार मन नहीं कर रहा मूवी देखने का, मन नहीं कर रहा कुछ काम करने का। आप, आपका दिमाग चलता रहेगा कि आखिर इस समस्या का हल मैं कैसे ढूंढूं, कहाँ से मिलेगा। वहीं अगर आप जॉब कर रहे हो तो वहां पर हर वक्त आप जब सोने भी जाते हो ना तब भी आप कुछ ना कुछ सर्च करते रहते होगे, कोई बुक पढ़ना या मोबाइल पर कोई आर्टिकल देखना, यूट्यूब पर कोई आर्टिकल ऐसा देखना या कोई वीडियो देखना जिससे कि आप और बेहतर प्रेजेंटेशन रख सकते हो और अच्छा परफॉर्म कर सकते हो आपके ऑफिस में, you know, या आपके बिजनेस में आप और अच्छे आइडियाज रख सकते हो, किस तरीके से रख सकते हो, क्या नई चीज़ ऐड कर सकते हो। मान लीजिए आपको रेस्टोरेंट खोलना है या होटल खोलना है तो उसके बारे में जानकारी लेना कि लोगों को क्या पसंद आएगा, क्या पसंद नहीं आएगा, या आपका पार्लर है तो लोगों को, लोगों की क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। हर वक्त आपका दिमाग घूमता रहता है पैसा कैसे बनाना है। और इस, ये ऐसी चीज़ है कि अगर आप इस बारे में किसी को बोलते होंगे तो लोग कहते होंगे कि यार कितना सेल्फिश इंसान है, यार कैसी लड़की है, पैसा पैसा ही करती है। बट वजह वो नहीं है कि पैसा करने का ये नहीं है रीज़न कि आपको बहुत पैसा चाहिए और आप कुछ ऐसा काम करोगे जो कि गलत है। आपको पैसा बस इसलिए चाहिए क्योंकि जब आप अपनी फैमिली के साथ जाते हो कहीं भी घूमने फिरने तो आपको पॉकेट में हाथ डालकर ये चेक ना करना पड़े कि पैसे हैं या फिर नहीं। अगर उन्होंने कहा कि भाई हम इतना लंबा रास्ता नहीं जा सकते ट्रेन में तय करके, तो फ्लाइट के लिए टिकट्स के लिए पैसे हैं या नहीं, विंडो का सीट खरीद कर मैं दे सकती हूँ मेरे घर वालों को या नहीं, ये वाले विचार कहीं ना कहीं आपके मन में रहते हैं।
कि आपको एक बस आसान सी ज़िंदगी जीनी है। और कई वो लोग जो जिन्होंने बहुत अर्न किया हुआ है, जिनका भी बहुत नाम है, उनको देखकर आपको लगता होगा कि क्यों अगर वो जी रहे हैं तो मैं क्यों नहीं जी सकती ऐसी लाइफ, या मैं क्यों नहीं जी सकता ऐसी लाइफ। उनके पास ऐसा अनोखा क्या था जो उनके पास था वो मेरे पास भी है। दिमाग ना, हार्ड वर्क ना, मैं भी कर लूंगी। तो हर वक्त आपका माइंड चलता रहता है। सो ये आपका पर्सनालिटी टाइप है और बहुत अच्छे हो आप, एक बहुत अच्छे इंसान हो जो सिर्फ अपने बारे में नहीं और भी लोगों के बारे में सोचते हो। अभी भी आपके कई सारे गोल्स हैं कि मेरे पास इतना पैसा आ गया तो फिर मैं ये करूंगी, वो करूंगी, लोगों के लिए एक धर्मशाला बनवाऊंगी, लोगों के लिए घर बनवाऊंगी। इच्छा आपकी ये होती है। कई बार आप ये भी सोचते होगे ना कि अरे यार मैं होती अगर कोई नेता या मैं होता नेता तो फिर मैं देखो कैसा सुधार करता दुनिया में। <laughs> तो वो इच्छा है मन में सुधार करने के लिए। सो आपका नेचर है। तो आप क्या कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो इस दौरान इन गोल्स के साथ में? सबसे पहले तो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो अट्रैक्शन को, आकर्षण को। अब यहाँ पर बहुत से लोगों को अजीब लगेगा जो इस कैटेगरी में नहीं है और ये रीडिंग देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो कहेंगे अट्रैक्शन क्या मैनिफेस्ट करना, हम्म बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोगों के मन में ये भावना होती है कि अगर आप अट्रैक्टिव हो किसी भी स्तर से, जैसे कि आप बात करने में बहुत अट्रैक्टिव हो या फिर आप दिखने में बहुत अट्रैक्टिव हो, या जिस तरीके से आप लोगों को कन्विंस करते हो, तो कन्विंस करने का जो तरीका है वो बहुत अट्रैक्टिव है, तो लोग आपसे दूर नहीं रह सकते, खींच कर आपके पास आएंगे। तो अट्रैक्शन ना वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। तो हम लोग सभी लोग इसको बहुत कई बार गलत तरीके से प्रेजेंट करते हैं कि अट्रैक्शन मतलब you know जब love की बात आती है तो बोलते हैं अरे प्यार नहीं अट्रैक्शन है, इसलिए आ, वो व्यक्ति आपके आगे पीछे घूम रहा है। तो हम लोग बोलते हैं हाँ कितना गंदा है, छी। लेकिन हम सभी भूल जाते हैं कि प्यार की शुरुआत भी अट्रैक्शन से ही होती है। अब अट्रैक्शन कुछ भी हो सकता है। अगर वो आपके बॉडी को लेकर अट्रैक्शन है तब आप थोड़ा ये बोल भी सकते हो, बल्कि शुरुआत में तो होता है लगभग सभी को। नज़र कैसी है वो अलग बात है, आकर्षण अलग है, आपका intention क्या है वो अलग है, दोनों को मिक्स नहीं करना है, ठीक है। बट अट्रैक्शन और भी चीज़ों से होता है, बात करने के तरीके से, आपके आइडियाज़ से, आपके विचारों से। जैसे कि अगर मैं किसी से अट्रैक्ट होती हूँ ना तो आ, मेरा रीज़न होता है अट्रैक्ट होने का उसकी काइंडनेस, या वो दूसरों के प्रति कितना ज़्यादा डेडिकेटेड है। जो लोग चैरिटी करते हैं, जो लोग दूसरों की हेल्प करते हैं, अगर मैं किसी को देख लूँ ना, जैसे रेलवे स्टेशन पर, बस स्टॉप पर, कि कोई किसी को खाना खिला रहा है, कोई किसी को कंबल दे रहा है, ब्लैंकेट्स दे रहा है, कपड़े दे रहा है, या किसी के लिए रहने की व्यवस्था कर रहा है, मैं हो जाती हूँ इम्प्रेस बहुत जल्दी। <laughs> और लुक्स की अगर बात करें तो कोई कितना भी खूबसूरत दिखे, हैंडसम दिखे, या कितना भी अच्छी अच्छी बातें मुझसे करें, मेरे को फ़र्क ही नहीं पड़ता, मैं मतलब मेरी नज़र ही नहीं जाती, ऐसा हो जाता है। तो अट्रैक्शन तो किसी भी चीज़ पर हो सकता है, मेरा अट्रैक्शन दूसरी चीज़ों पर है कि आप दूसरों के लिए कितना सोच रहे हो, दूसरों की हीलिंग कितनी कर रहे हो। तो इत-, जो भी इस तरीके के लोग हैं ना, मैं उनसे कनेक्ट होना चाहती हूँ। अभी कल ही मैं बात कर रही थी अपने, अ, एक फ्रेंड से कि मैं चाहती हूँ कि कुछ लोग ऐसे हों जो पेड़ पौधे लगाना शुरू करें, क्योंकि गर्मी बहुत बढ़ रही है, और अगर मुझे ऐसा कोई ग्रुप मिलता है ना, मैं ज़रूर से शामिल होना चाहूँगी। तो ये है अट्रैक्शन का विषय। तो आप कहीं ना कहीं वही अट्रैक्शन मैनिफेस्ट कर रहे हो। हो सकता है ये अनजाने में हो रहा हो, बट ये हो रहा है। सो, आने वाले कुछ दिनों में आप देखोगे कि या तो आपके बात करने के तरीके में कोई बड़ा बदलाव होगा या आपके लुक्स में बड़ा बदलाव होगा। अभी आप सोचोगे लुक्स में क्या हो जाएगा, मैं तो कुछ नहीं कर रही, ना मैं हेयर कट करवा रही हूँ, ना मैं फेशियल करवा रही हूँ, ना मेकअप कर रही हूँ, या जो यहाँ पर मेरे भाई हैं वो सोच रहे होंगे कि दी ऐसा तो हम कुछ भी नहीं कर रहे, हम तो ऐसा, अ, अपने लुक्स के लिए कुछ भी नहीं कर रहे, बातचीत करने के तरीके पर भी हम कोई काम नहीं कर रहे, तो ऐसा क्या हो जाएगा? वो खुद से हो जाएगा ट्रांसफॉर्म। हो सकता है कि कोई ऐसा, अ, मान लीजिए प्रोजेक्ट आपको मिले जहाँ पर आपको बोला जाए कि भाई खुद को इस तरीके से मेंटेन करना है, जैसे एयर होस्टेस होती हैं तो उनकी वो ड्यूटी होती है खुद को ग्रूम करना। अगर वो उस तरीके से वैसे नहीं जाती हैं वहाँ पर फ्लाइट में, अलाउड ही नहीं है जाना, तो दूर है, वो बाहर से ही बोल देंगे कि भाई ये क्या तरीका है। आपने देखा होगा कितना ज़्यादा वो खुद को मेंटेन करके रखती हैं, बाल कैसे बनाती हैं, कपड़े कैसे होते हैं, यूनिफॉर्म कैसे रखती हैं, राइट, मेकअप कैसा होना चाहिए। तो कई बार ये आपके प्रोफेशन से जुड़ी चीज़ हो जाती है, कई बार ये आपके काम से जुड़ी चीज़ हो जाती है। तो अगर आप ऑफिस में हो, हो सकता है आपके ऑफिस में ऐसे नियम बन जाए कि आपको ये यूनिफॉर्म में इस तरीके के मेकअप में आना है, ये वाला परफ्यूम आपको यूज़ करना है, राइट। लड़कों के लिए भी कुछ नियम हो सकते हैं, ये चीज़ इसलिए हो जाए। या फिर आपका कोई ऐसा काम पड़ जाए, जैसे कि मान लो आपको कोई बोल दे कि आपको इंस्टाग्राम पर रील्स डालने हैं रोज़, तो वैसे भले ही आप तैयार ना होते हो, लेकिन रील्स डालने के लिए आप खुद को ग्रूम करोगे, आप यूँ ही तो नहीं बैठ सकते सामने, राइट। आप कोई बात बोल रहे हो किसी से तो सामने वाला सुनेगा कब, जब आ, उसका अटेंशन आप पर जाएगा। कैसे जाएगा? कुछ तो आपको करना पड़ेगा ना। आप ऐसे ही बैठ जाओगे सब्जियाँ छीलते हुए रील्स बनाओगे, ध्यान इतनी जल्दी नहीं जाएगा, है ना। तो कुछ भी हो सकता है जिससे कि कोई भी ऐसा आपके पर्सनालिटी में सुधार होगा या कुछ ऐड आप करोगे जिससे कि अट्रैक्शन आपके अंदर से बढ़ेगा। ऐसा भी हो सकता है, मतलब ये तो छोड़ दो, ये तो हम मटेरियल वर्ल्ड से जुड़ी बात कर रहे हैं। स्पिरिचुअल वर्ल्ड की अगर हम, स्पिरिचुअलिटी की अगर हम बात करें, स्पिरिचुअल वर्ल्ड बोल रही हूँ, स्पिरिचुअलिटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर इस फील्ड में आप आते हो तो आप हीलिंग करते हो, क्लींजिंग करते हो, राइट, योगा करते हो, मेडिटेशन करते हो। इस सबसे क्या होता है, इस सबसे हमारे बात करने का तरीका बदलता है, हमारे चेहरे पर ग्लो आता है क्योंकि हमारी health अच्छी हो जाती है।
हमारे बाल सुंदर लगते हैं, हमारी स्किन सुंदर लगने लग जाती है, मन शांत होता है। तो हम जब भी कोई बात करते हैं तो शब्दों का चयन ऐसा करते हैं कि कोई सुनता है तो सुनता रह जाता है कि भाई यार ये वही बात उस व्यक्ति ने कही तो इतनी प्रभावशाली नहीं लग रही थी, इसने कही तो इतनी प्यारी क्यों लगी? क्योंकि आपके दिमाग पर अब इतना बोझ नहीं है। अब ऐसे में अगर आप कुछ पढ़ते हो, कुछ सुनते हो ना, तो जैसे आपने पढ़ा, जैसे आपने सुना, वैसे ही आपके दिमाग में बस गया, फिर वैसे ही आप बोलते हो, राइट? तो आप ज्ञानी लोगों को सुनोगे, स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ोगे, तो उसी तरीके के विचार आपके मन में आएंगे, वैसी ही भाषा आपकी बन जाएगी। तो तब आप जब लोगों से बात करोगे, अपनी बात रखोगे, तो लोग आपसे प्रभावित होंगे। तो कहीं ना कहीं अट्रैक्शन को आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, चाहे वो लुक्स वाइज हो, चाहे वो बात करने का तरीका हो, चाहे वो खुद को रिप्रेजेंट करने का तरीका हो, खुद को इंट्रोड्यूस करने का तरीका हो, कुछ भी हो सकता है। आप अट्रैक्शन को मैनिफेस्ट कर रहे हो और अट्रैक्शन आपके अंदर आएगा ही आएगा। सो, कुछ ना कुछ ऐसा आपके पर्सनालिटी में चेंज जरूर होगा। दूसरा यहाँ पर जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो चीज, वो है फोकस। आप जब काम करने बैठते हो या पढ़ने बैठते हो तो आप चाहते हो कि आपका फोकस बढ़िया हो, आप एक बार जो पढ़ें वो उतने ही बारी में आपको याद हो जाए और पहली बारी में ही आपका मतलब दिमाग लग जाए। ये है फोकस। चाहे वो पढ़ना हो, चाहे वो आपका जॉब से जुड़ा कोई काम हो, चाहे वो आपकी पर्सनल लाइफ हो, कहीं पर भी अगर फोकस नहीं है तो आपके काम बिगड़ेंगे ही बिगड़ेंगे। जब फोकस नहीं होता है, घर की मैं अगर बात करूं, पर्सनल लाइफ की बात करूं, फोकस ना होने पर क्या हो जाता है, जैसे मान लीजिए आपने कुछ तो लॉकर में रखा और लॉक किया, कीज आपने रख दी और आप दूसरे काम पे चले गए। फिर किसी ने आपको पूछा उस लॉकर की कीज कहाँ है, देना मुझे थोड़ा सामान निकालना है, कीज कहाँ रखी है याद ही नहीं। ये हो जाता है जब फोकस नहीं होता। अब आप पूरे घर में कीज ढूंढ रहे हो, राइट? ये पर्सनल लाइफ में होता है। या आप भूल गए कि आपके जो अपने हैं उनका बर्थडे कब है, है ना? आप अपने पार्टनर के साथ में कब मिले थे, एनिवर्सरी कब है, वो भूल गए फोकस ना होने की वजह से। आप भूल गए कि आपको विटामिन्स की गोलियां लेनी थी। आप भूल गए कि इस बार जब आप खाने बैठे थे तो आपको कुछ भी ऐसा नहीं लेना था जो कि आपके health के लिए नुकसानदायक है। आप भूल गए कि इस बार ही आपने बोला था इस हफ्ते आप बुक्स पढ़ोगे। ये फोकस नहीं होता है ना, तब ये सारी चीजें होती हैं। आप भूल गए कि आपको घर में किसी को दवाइयां देनी थी। आप भूल गए कि आज आपको क्या डिश बनानी थी। ये सारी चीजें। तो जो उल्टा पुल्टा घर में होता है, आपके लव लाइफ में होता है ना, फोकस ना होने की वजह से। प्रोफेशनल लाइफ में मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है, आपको पता है फोकस नहीं होता है तो क्या होता है, कई बार जॉब से ही हाथ धोना पड़ जाता है या बिजनेस में बड़ा लॉस हो जाता है फोकस ना होने की वजह से, राइट? तो फोकस is very important. तो वो कहीं ना कहीं आप मैनिफेस्ट कर रहे हो जो कि आपको मिलेगा ही मिलेगा। और ये मिलेगा थर्ड आई चक्रा का मेडिटेशन करके, या फिर हो सकता है कि नॉर्मल मेडिटेशन भी हो। यहां पर ना मैं किसी का साथ देख रही हूं, जैसे कोई गुरु जैसा व्यक्ति, कोई ट्रेनर, कोई गाइड आपको मिल सकता है और उनके मिलने से आप अपना फोकस बढ़ा पाओगे। ये सामने से भी हो सकती है मीटिंग, या फिर हो सकता है किसी का वीडियो आपको मिल जाए। ठीक है, आप कुछ तो रील्स वगैरह देख रहे हो और किसी को आप देखो, कोई ऐसे व्यक्ति को जिसके लेक्चर्स आपको अच्छे लगे, जिसकी कोई रील आपको अच्छी लगे, जहां पर वो कुछ बात कर रही हैं या कर रहे हैं, कर रही हैं, मुझे लग रहा है, ऐसा लग रहा है एक फेमिनिन एनर्जी है तो कोई फीमेल होंगी जिनसे आपका कनेक्शन बनेगा और जो आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने फोकस को बढ़ा सकते हो। सो आपकी पढ़ाई भी अच्छी हो पाएगी अगर आप स्टूडेंट हैं। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपके जो भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको टाइम पर कंप्लीट कर पाओगे। बिजनेस करते हो अगर, तो वहां पर अगर आपका फोकस बढ़ेगा तो और ज़्यादा क्रिएटिविटी आप दिखा पाओगे। ये यहाँ पर आप अट्रैक्ट कर रहे हो। प्रोडक्टिविटी की भी यहाँ पर एनर्जी है, मैसेज है। सो कहीं ना कहीं नए आइडियाज़ भी आप अट्रैक्ट कर पाओगे। ये भी अट्रैक्ट करने का ही एक मैसेज आपके लिए आता है कि नए आइडियाज़ मिलना या नए लोगों से मीटिंग होना, जो नए तरीके के अपने आइडियाज़ रखेंगे, यानी कि आपके आइडियाज़ हैं उनके भी आइडियाज़ हैं, या आपका जो बिजनेस है उसको कैसे बढ़ा सकते हैं। हो सकता है इस बारी आप कुछ एड्स वगैरह का यूज़ करो अगर आप ऑनलाइन कोई काम करते हो, या कहीं से फंड्स लेने की कोशिश करो, या किसी के साथ में कोलैबोरेट करो सो that आप जो भी काम कर रहे हो उसे और बेहतर कर सको। हो सकता है आप ये मैनिफेस्ट कर रहे हो कि मुझे और भी ज़्यादा आइडियाज़ आते तो अच्छा रहता, और भी ज़्यादा मैं एक्टिव हो जाती तो अच्छा रहता, और भी लोगों से मीटिंग मेरी होती तो अच्छा रहता, और भी लोगों से मैं कनेक्ट होकर कम्युनिटी बनाती तो अच्छा रहता, राइट। तो कुल मिलाकर यहाँ पर हो सकता है आप मैनिफेस्ट कर रहे हो अपने काम को बढ़ाने के लिए, क्योंकि आपको पैसा चाहिए, तो आप चाहते हो कि वर्ल्ड वाइड आपका काम फैले, वर्ल्ड वाइड आपकी पहचान हो लोगों के साथ, सिर्फ इंडिया ही नहीं, इंडिया से बाहर भी कंट्रीज में आप जाना चाहते हो, अपने काम को फैलाना चाहते हो। जो गलतियां आपने करी हैं उनको हील करते हुए दूसरों की भी हेल्प करना चाहते हो। सो, विस्तार करना, आइडियाज को फैलाना, अपनी एक बड़ी अलग पहचान बनाना, अपने भाग्य के साथ साथ दूसरों के भाग्य को भी चेंज करना, ये कहीं ना कहीं आपका manifestation है। अब ये जानकर कर रहे हो या अनजाने में, वो आप जानो, लेकिन ये सब कुछ आप रिसीव कर रहे हो और आपको मिलेगा भी। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि आप अपने लिए डेस्टिन्ड पार्टनर ढूंढ रहे हैं और उनकी अपने अपने आ, कुछ आपके लाइक इच्छाएं हैं कि आपका जो पार्टनर है ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, तो वहां पर भी मैं देख रही हूँ, बट ऑप्शंस काफ़ी हैं। <laughs> कई सारे लोग आ रहे हैं जिनमें से आपको चूज करना पड़ेगा आपका डेस्टिन्ड पार्टनर। तो एक तरीके का चैलेंज मुझे दिख रहा है इस मामले में। बाकी मामले में तो सब बड़ा आसानी से आपको मिल रहा है, अबंडेंस का कार्ड आया है, बट यहाँ पर मुझे लग रहा है कि अगली बार आप रीडिंग देखोगे कि कौन सा ऑप्शन मेरे लिए सही है, क्योंकि वो भी आप मैनिफेस्ट ही कर रहे हो। मूविंग ऑन अप, आगे बढ़ना है।
बहुत ऊपर जाना है, बहुत कुछ बड़ा करना है, आप यही मैनिफेस्ट कर रहे हो। फाइनेंशियली आप चाहते हो एक बिल्डिंग आपकी भी खड़ी हो सिटी में, एक सिटी में नहीं, हर सिटी में, कंट्री में भी, <clears throat> लेकिन कंफ्यूज हो कि कैसे किया जाए, कहाँ से शुरुआत करी जाए या कहाँ से। बहुत सी चीज़ों में तो आप काफ़ी एक्टिव हो, लेकिन कुछ चीज़ें आपको ये आप हैंडल नहीं कर सकते, आपको कोई एक्सपर्ट ही चाहिए। तो वो manifestation आपका चल रहा है, डिस्कवरी सी, खोज रहे हो किसी को, खोज में हो, बस एक चांस मिल जाए फिर मैं दिखाऊंगी, फिर मैं दिखाऊंगा कि मैं क्या हूं। जैसे बड़े-बड़े सिंगर्स हैं, रहे हैं अभी, बोलते हैं कि हम बस एक चांस का इंतजार कर रहे थे कि कोई तो जो सीनियर सिंगर है वो हमें चांस दे दे, एक बार हम स्टेज पर आ जाएं तो फिर तो हम धूम मचा देंगे, राइट? आपने सुनी होगी कई लोगों की कहानियां। सो आपके साथ में अभी वही चल रहा है, बस एक मौका आप खोजना चाहते हो, एक मौका आपको मिला तो आप चांद छू लोगे, वो वाला जोश है आपके अंदर, और आपकी ये जो इच्छा है ना, ये मैनिफेस्ट हो रही है और ये काम आपका पूरा भी हो जाएगा। ओके, यहाँ पर कार्ड आया है हाई ड्रामा। ऑल राइट, तो बोलते हैं साम दाम दंड भेद, वो सब कुछ करने के लिए आप तैयार हो, बस आप चाहते हो कि आपको एक मौका, बस एक मौका मिल जाए, आप दुनिया पलट दोगे। वो वाली एनर्जी यहाँ पर आपको, आपके लिए दिखाई दे रही है। सो ये सब कुछ आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं और आपकी manifestation रंग भी लाएगी, यहाँ पर मुझे क्लियरली दिखाई देता है। और देख लेते हैं क्या कार्ड्स हैं। Five of cups, two of cups, queen of cups. Destined partner भी चाहिए आपको, वो मैंने पहले ही बोला था, लेकिन कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आप पास्ट से किसी को याद कर रहे हो, क्योंकि यहाँ सिक्स ऑफ कप्स है, कोई व्यक्ति चला गया है और आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि वो वापस आ जाए, उनके साथ में आपका यूनियन हो जाए और एक अच्छी बेहतर लाइफ आप उनके साथ बिता सकें। और जिनको आप चाहते हो अपनी लाइफ में वापस, उनकी राशि शायद से टॉरस है और आप वाटर साइन के हो। सो ये भी, ये इच्छा भी आपकी पूरी हो रही है। एक्चुअली ना आपके लिए आया manifestation का कार्ड है, और वही हमारा जो टॉपिक था वो भी वही था कि आप मैनिफेस्ट क्या कर रहे हो। आपके लिए कार्ड ही manifestation का आया है। सो आप कुछ भी मैनिफेस्ट करोगे वो होगा ही होगा पूरा। आपके लिए तो काफी सारे यहाँ पर मैसेजेस थे। सो हो सकता है आप ही की सारी इच्छाएं हैं या फिर अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग एनर्जी आई है, लेकिन जो भी है विशेष तो आपकी पूरी हो रही है। सेल्फ love से जुड़ा भी यहाँ पर manifestation है कि सेल्फ love क्या है, कैसे समझूं, उसको कैसे अप्लाई करूं, क्या कुछ आता है सेल्फ love के अंदर अंतर्गत, तो उसकी भी जानकारी आपको ज़रूर से मिलेगी। तो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करी है तो मुझे ज़रूर से बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें guys. Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ऑफरिंग्स के कार्ड को तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या कुछ निकल कर आता है। यहाँ पर है अंधेरा, बट I think cards पर तो रोशनी पड़ेगी। सो, शुरू करते हैं ऑरेकल के साथ। ऑल राइट, क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप लोग? Let's see. Focus, grounding, number five, all right, tranquility. कितना सुंदर कलर है। यहाँ पर क्या है? ट्रस्ट है, bottom of the deck. Okay, दूसरे डेक से देख लेते हैं, ऑरेकल से देख लेते हैं क्या है हमारी फैमिली के लिए, क्या हमारी फैमिली मैनिफेस्ट कर रही है, देखते हैं। Rebirth, okay, Manifestation. आप चाहें तो पाइल टू भी देख सकते हो, ओके। एक बारी self love, bottom of the deck. यहाँ से देख लेते हैं आप क्या है आपके लिए, I mean क्या मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप। <clears throat> Two of coins, Queen of Wands, the Fool, the Devil. Just a minute, guys. Okay, Nine of coins. इस डेक से भी देख लेते हैं क्या कुछ है। ओके, मैजिशियन की भी एनर्जी आ गई। कंफ्यूजन। सो मैं बर्थ डेट, मंथ एंड राशियों के हिसाब से रीडिंग शुरू करूँगी, मतलब ये बताते हुए शुरू करूँगी, थोड़ा पर्सनालिटी के बारे में भी बात करूँगी। तो शुरू करते हैं। सो बर्थ डेट्स की अगर मैं बात करूँ, मुझे लगता है हो सकता है ये seven, five, fourteen, nineteen, twenty, thirty, thirteen भी दिख रहा है यहाँ पर, बारह तारीख भी दिख रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए इस, इस मंथ की भी ध्यान में रखें आप लोग। ओके, इलेवन भी दिख रहा है यहाँ पर, ट्वेंटी फिफ्थ भी दिख रही है। तो ये तो बर्थ डेट्स हो सकती हैं आपकी, हो सकती हैं मैंने कहा, ठीक है, सभी से रेजोनेट नहीं करेगा। मंथ की अगर मैं बात करूँ, अगस्त तो दिख ही रहा है, देखो जुलाई एंड दिसंबर यहाँ पर दिख रहा है आपके लिए, जनवरी, मई दिख रहा है, मई, कुछ लोगों के लिए अक्टूबर। राशियों की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर है Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Aquarius, Scorpion energy है, वर्गो भी है, वर्गो भी है, टॉरस भी है, सारी राशियां दिख रही हैं। तो जितना भी आपसे रेजोनेट हो आपने रखना है, बाकी आपने जाने देना है। एनर्जी आपसे रेजोनेट होनी चाहिए विशेष करके, भले ही राशियां वगैरह आपसे रेजोनेट करें ना करें। सो, थोड़ा पर्सनालिटी के बारे में बताती हूँ। पर्सनालिटी अगर आपकी देखी जाए, हम्म, बहुत ही इमोशनल हो आप, इमोशंस में बहने वाले, गलतियां करके सीखने वाले उन लोगों में से हो। एक्चुअली बहुत इमोशनल हो, प्यारे हो, बच्चों जैसे हो, इसलिए कई बार आपसे गलतियां होती होंगी, आ, खास करके उस वक्त जहां पर प्यार का विषय आ जाता है। अगर कोई आपसे प्यार से बात करे, अगर कोई आपसे बार बार माफ़ी मांगे, अगर कोई आपसे बार बार मौका मांगे तो आप दे देते होगे और वापस से फिर आप हर्ट होते होगे। ये चीज़ ज़रूर आपके साथ होती होगी। दिमाग बहुत इधर उधर भागता होगा आपका, विचार बहुत आते होंगे, बहुत ओवर थिंक करते होगे आप। रिस्क लेने का समटाइम्स दिल करता है, समटाइम्स रिस्क लेने में डर लगता है। मतलब कभी तो सोचते हो कि मुझे रिस्क लेना चाहिए, फिर कभी बहुत डर जाते हो। और ये डर इसलिए भी है क्योंकि अभी जब रिस्क लिया है उस वक्त फंसे ही हो आप ज़्यादातर के, ऐसा हुआ है। देखने में आ, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट लगते हो और काफ़ी हैवी एनर्जी लगती है, सो लोग बहुत अट्रैक्ट होते होंगे आपसे, खास करके ऐसे लोग जो कि टॉक्सिक होते हैं, निगेटिव होते हैं, जिनको लाइट चाहिए, जिनको प्रकाश चाहिए, जिनको शक्ति चाहिए, वो आपके पास कहीं ना कहीं आ जाते हैं और आप उनकी हेल्प करते हो और आपकी एनर्जी लो हो जाती है और वो आपसे पॉजिटिव एनर्जी लेकर निकल लेते हैं अपने रास्ते। ये आपके साथ बहुत होता होगा, बट आप ऐसे हो कि वापस से अपने अंदर एनर्जी ले आते हो और ये कहीं ना कहीं blessings हैं आपकी ऊपर वाले की तरफ से। एक्चुअली आप ना या तो इंडिगो चाइल्ड हो या फिर आप स्टार सीड हो। आप एक ऐसे व्यक्ति हो जिसके पास से कभी एनर्जी जा ही नहीं सकती। आप रोगे, परेशान होगे, स्ट्रेस में रहोगे, डिप्रेशन भी हो सकता है, लेकिन आप फिर से खड़े हो जाओगे, गिरकर खड़े हो जाओगे। वो क्षमता है आपके अंदर। इशू बस बस इतना है कि आपको याद नहीं है कि आप जितना खुद को कमजोर समझते हो आप उतने कमजोर, एक्चुअली आप कमजोर हो ही नहीं, लेकिन आपके इमोशंस आप पर भारी पड़ते हैं। आप इमोशंस को कंट्रोल कर सकते हो। हम बोलते हैं ना कि हमें माइंड को कंट्रोल करना है, अगर माइंड ने हमें कंट्रोल कर लिया तो वो हमें नचाएगा। ओके, तो आपके केस में ऐसा है, आपके अंदर इतना पावर है कि आप खुद के माइंड को नहीं दूसरों के माइंड को भी कंट्रोल कर सकते हो, लेकिन ये चीज आप भूल गए हो किसी वजह से।
ऐसा है, आप किसी एंजल से कम नहीं हो, बट आप याद नहीं कर पा रहे हो। आपने अगर कभी ध्यान दिया हो कि अगर आपको गुस्सा आता है या आप बहुत ज़्यादा ज़िद्दी बन जाते हो, ज़िद्दी जहाँ पर आप दूसरों की नहीं सोचते, वहाँ पर अगर आपने कुछ भी सोचा, आपके माइंड में आया, वो सच हो जाता होगा। कई बार कुछ ऐसा भी हुआ होगा जो कि आप नहीं चाहते थे कि हो। जैसे किसी ने बहुत बुरा आपको बोला और आपके मन में आया कि इस, इसकी तो मार पड़नी चाहिए, इसकी पिटाई होनी चाहिए, नेक्स्ट डे उसकी पिटाई हो गई, तो आपको कई बार लगता होगा अरे मैं कल तो सोच ही रही थी, आज ऐसे हो गया, ऐसे कैसे हो गया, ऐसे ऐसे हो गया, क्योंकि आप हो बहुत ही ज़्यादा मेंटली स्ट्रांग, बट आप समझ नहीं पा रहे हो, इमोशनल भी हो लेकिन वो बैलेंस नहीं बन पा रहा है। मतलब इमोशनल तो हम सभी होते हैं, राइट, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी स्ट्रेंथ को जानते हैं, अपनी वीकनेस को जानते हैं, बैलेंस कर पाते हैं अपनी एनर्जीज को, वो बैलेंस आप कहीं ना कहीं समझ नहीं पाते। सो कुछ भूल गए हो आप, भूल रहे हो किसी वजह से। एक चीज़ जो मैं देख रही हूँ वो सबसे ज़्यादा है कि ऐसे लोगों को बहुत अट्रैक्ट करते हो जो टॉक्सिक हैं और जो आपका नुकसान कर दें, ऐसे हैं, उन लोगों को बहुत अट्रैक्ट करते हो, ऐसी एनर्जी है आपकी। खूबसूरत हो ना, एक तो रीज़न ये है और दूसरा है आपकी एनर्जी ऐसी कि ऐसे लोग आपको देखते हैं क्योंकि उनको पावर चाहिए, पावर आपके पास है, लाइट हाउस के जैसे हो। किसी की अप, अपने पास अगर पावर नहीं है तो जैसे चाँद चमकता कैसे है, सूरज की रोशनी से, राइट, अदरवाइज तो कोई नहीं देख सकता उसको। तो ये सारे चाँद हैं और आप सूरज हो, ऐसा समझ लो। तो लोग आपके आसपास घूमते हैं, आपको कई बार लगता होगा ना कि ऐसा क्यों है, पूछते होगे आप रीडिंग देखते वक्त कि दी ऐसा क्यों होता है मेरे साथ, ऐसे ही लोग क्यों आते हैं जिनको फ़ायदा लेना है और फिर चले जाते हैं, ये इसीलिए है। कई बार वो खुद जानकर भी नहीं आते हैं, अनजाने में आ, आप तक पहुंच जाते हैं, एनर्जी से कनेक्ट हो जाते हैं, ऐसा हो जाता है। ये आपका नेचर है। अब मुझे बता दें कितना आपसे रेजोनेट किया। सो, आप क्या मैनिफेस्ट कर रहे हो जानकर या अनजाने में? सबसे पहले तो आप फोकस मैनिफेस्ट कर रहे हो। फोकस इसलिए मैनिफेस्ट कर रहे हो क्योंकि आप समझ सको कि कौन आपका अपना है, कौन पराया है। बिकॉज बार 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 हर्ट हो होकर आपको ऐसा लग रहा है कि आप जो थे आप वो रही नहीं। आप एक बहुत ही पावरफुल पर्सनालिटी थे, वो पर्सनालिटी कहीं ना कहीं खोती चली जा रही है। वो, आ, वो जोश आपके अंदर नहीं है, या वो फेम आपको जो मिल रहा था वो नहीं मिल पा रहा है अभी, वो, वो मजबूती नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है, चाहे वो इमोशनल लेवल पर हो चाहे वो फाइनेंशियल लेवल पर हो। ऐसा लग रहा है जैसे हर जगह से आपको जैसे कोई दबा रहा है। जैसे मान लीजिए आपका कोई बिजनेस है तो कई सारे कॉम्पिटिटर्स आ गए, या कई सारे हेटर्स आ गए जो आपके बारे में उल्टे सीधे आर्टिकल्स प्रिंट करवा रहे हैं, या आप जॉब कर रहे हो तो ऐसे लोग आ गए, ऐसे कॉलीग्स आ गए हैं जो आपकी गलतियों को ज़्यादा पॉइंट कर रहे हैं और खुद काम नहीं कर रहे। मतलब वो इस तरीके के लोग हैं। देखो, एक वो लोग होते हैं जो मेहनत करके आगे बढ़ते हैं, एक वो लोग होते हैं जो दूसरों को गलत ठहरा कर अपनी पोजीशन बनाते हैं। मेहनत नहीं करना, लेकिन सारे जो लोग हैं उनको गलत बोल दो, उनकी बुराइयां निकाल दो, तो लोग उन्हीं की बुराइयों में उलझ जाएंगे और ये क्या कर रहे हैं इन पर ध्यान नहीं जाएगा। तो इस तरीके के लोगों में आप उलझ गए हो, कुछ कुछ करके तो ऐसा हो रहा है। तो आपको अभी फोकस चाहिए। आप चाहते हो कि मैं जानूं कि कैसे मेरी जो पोजीशन पहले थी वो कैसे बनी थी और अभी मुझे कैसे बनानी है। फोकस चाहिए, लोगों को पहचानना है, अपॉर्चुनिटीज को देखना है। डिस्ट्रैक्टेड हो, चार जगह दिमाग फैला हुआ है, ओवर थिंक करते हो और उस सब की वजह से मेडिटेशन भी नहीं हो पाता, सेल्फ हीलिंग भी नहीं हो पाती, सेल्फ केयर सेल्फ love भी नहीं हो पाता, पहचान भी नहीं कर पाते। बहुत सी चीज़ों में ऑब्स्टिकल्स आते हैं आपके फोकस ना कर पाने की वजह से। तो आप चाहते हो किसी भी तरीके से आपका जो थर्ड आई चक्रा है वो काम करना शुरू करे, आपका ध्यान लगे आपके सब्जेक्ट्स पर, आपके गोल्स पर, आपकी प्लानिंग पर, और उसके बाद आप आगे बढ़े, निकलें और जैसे आप पहले थे, जिस पोजीशन पर थे, आप उसी पोजीशन पर वापस आ जाएं। ये आप मैनिफेस्ट कर रहे हो और मैनिफेस्ट हो भी रहा है। आप अपने रूट से जुड़ना चाहते हो, आपको ऐसा लग रहा है जैसे आप अपने रूट से अलग हो गए हो। जो भी परिस्थितियां अभी चलती रही हैं उसके चलते आपने बहुत से लोगों को हेल्प करी, बहुत से लोगों का साथ दिया, लोगों का साथ देते देते आप परेशानी में पड़ गए। जैसे कोई डॉक्टर मरीजों को देखते देखते, उनको दवाइयां देते देते, उनको खाना पीना खिलाते खिलाते खुद भूखा रह गया, खुद बीमार हो गया, वो हाल है आपका। सो, अपनी रूट को आप मजबूत बनाना चाहते हो और रूट को मजबूत बनाने के लिए आपको लगता है कि सबसे ज्यादा जिस चीज की जरूरत है वो क्या है? Clarity and focus. जब आपका फोकस बनेगा तो आप पर्सनल लाइफ में भी इंप्रूव कर पाओगे चीजें, प्रोफेशनल लाइफ में भी इंप्रूव कर पाओगे, क्योंकि सब कुछ आपकी नजर के सामने रहेगा तभी आप उसमें कुछ चेंजेस ला सकोगे, राइट? और नजर ही इधर उधर भटकती रहती है तो क्या किया जाए। तो एक बड़ा कंसर्न है आपके लिए और आप ये मैनिफेस्ट कर रहे हो और आपको फोकस मिलेगा भी। या तो आपको कोई क्रिस्टल मिलेगा, या हो सकता है कोई मेडिटेशन की टेक्निक मिले, या कोई व्यक्ति आपको कुछ पढ़ने के लिए या चैंट करने के लिए बता दे, या उनके जो तरीके हैं फोकस बढ़ाने के लिए वो शेयर करें। कुछ भी ऐसा हो सकता है जिससे कि आपका फोकस जो है वो बढ़े, राइट? कई सारे ऐसे टेक्निक्स हैं, जैसे दिया को, किसी दिए को देखकर मेडिटेशन करते हैं, कैंडल को देखकर जलती हुई मेडिटेशन करते हैं, वाटर manifestation करते हैं या मेडिटेशन करते हैं जिससे हमारा कंसंट्रेशन बढ़ता है। एक आपने विधि सुनी होगी जिसमें हम बहुत ही शांत जगह पर बैठते हैं और बहुत ही हल्की आवाज़ों को सुनने की कोशिश करते हैं। सो, पांच प्रकार की आवाज़ें बताई जाती हैं, अगर आपको वो तक सुनाई पड़ जाती हैं यानी कि आप कहीं ना कहीं आपका जो फोकस है वो बहुत मजबूत हो रहा है।
इसके बारे में आप चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं गूगल पर या यूट्यूब पर कि वो कौन सी पांच प्रकार की आवाज़ें हैं जो आप सुन पाते हो, तब आपको ये रियलाइज होता है कि आपका फोकस बहुत बढ़ चुका है। और फोकस बढ़ता है तो कम समय में बड़े काम कर पाते हो। जब फोकस नहीं होता तो आपने देखा होगा कई बार आप कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, उस एक चैप्टर को फिनिश करने में आपको सात दिन लग गए। वही चैप्टर अगर आप एक घंटे में फिनिश कर लेते हो, याद कर लेते हो, तो बाकी के चैप्टर्स आप जल्दी जल्दी फिनिश कर लोगे, लेकिन एक ही चैप्टर नहीं संभाला जाता क्योंकि फोकस नहीं कर पा रहे, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट और उसकी वैल्यू आप जानते हो, तो वो मैनिफेस्ट कर रहे हो, वो हो रहा है। दूसरा आप जो मैनिफेस्ट कर रहे हो वो है शांति। आप चाहते हो ऐसे लोगों को आप अब और अधिक मैनिफेस्ट ना करो जो कि डेविलिश एनर्जी में होते हैं, जो आपका फ़ायदा उठाना चाहते हैं, जो आपसे लेसन्स लेने के लिए आ रहे हैं। अब उनको आप लेसन दे रहे हो बट आपको भी तो मिल रहा है, आपको भी तो पेन मिल रहा है, राइट। आपको बोलने वाले कह देते हैं भाई वो कार्मिक कनेक्शन था, कोई लेसन था, उन्होंने आपने आपको कुछ सिखाना था या आपसे उनको कुछ सीखना था, अब गुरु के समान थे और अब ये ख़त्म हो गया। अब ये ख़त्म हो गया, बोलना बड़ा ईजी है लेकिन सच में उसको एक्सेप्ट कर पाना वेरी डिफिकल्ट। तो इस साइकिल को आप एंड करना चाहते हो, आप चाहते हो कि आपके जीवन में ये जो आग लगी है ना कुछ कुछ चीज़ों की वजह से, कि कोई तो कार में कनेक्शन आ रहा है, कोई तो परिस्थिति ऐसी बन रही है जिससे कि आप सो नहीं पा रहे, आप अपना काम नहीं कर पा रहे, अपना फोकस भी नहीं बना पा रहे हो, तो वो एंड हो, फाइनली शांति हो जीवन में, सुकून हो। तो सुकून को कहीं ना कहीं आप मैनिफेस्ट कर रहे हो और वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। कई सारे ऐसे लोग जो कि टॉक्सिक हैं और जिनके होने का कोई मतलब नहीं है आपके जीवन में, आप चाहते हो कि वो आपके जीवन से निकल जाएं, आपको ना बोलना पड़े, क्योंकि आपको लगता है आप बोलोगे तो शायद उनका सम्मान हो जाएगा या फिर उनको हर्ट होगा। उनको खुद ही ये समझना चाहिए कि वो मेरे जीवन से चले जाएं। तो ये भी हो सकता है कि आपकी manifestation पूरी हो जाए। तीसरा जो मुझे यहाँ पर दिखाई देता है आपकी जो विश है वो है अबाउट स्टेबिलिटी। आप वापस से अपने पैर जमाना चाहते हो। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, वहां पर आप चाहते हो कि आप मजबूत हो जाओ, स्टेबल हो जाओ, कोई आपको वहां से हटा नहीं पाए। अब आगे बिजनेस कर रहे हैं तो आप एक बड़ा एम्पायर अपना बनाना चाहते हैं, दूसरे कंट्रीज से, सिटीज से कनेक्ट होना चाहते हैं, वेट कर रहे हैं किसी अपॉर्चुनिटी का। आपको मालूम है कि वो अपॉर्चुनिटी अगर आपको मिल गई तो आपको एक स्टेबल लाइफ मिल जाएगी, आपका परिवार सुरक्षित हो जाएगा, आपका future सुरक्षित हो जाएगा। तो ये भी manifestation आपकी पूरी हो रही है आने वाले दो हफ्तों में या दो महीनों में। यहाँ पर टाइम भी इसके लिए दिया गया है। एक नया जन्म चाहते हो आप, क्योंकि आपको लगता है कि जो जिंदगी आपने अभी तक जी है उसमें आपको कुछ मिला नहीं, दर्द बहुत था, उसके अलावा कुछ मिला नहीं। अब आप चाहते हो कि एक नया जीवन हो आपका। पुराने हर किसी रिश्ते को आप त्याग दो, नए रिश्ते बनाओ। पुराना जो भी था उसको भूल जाओ, उसको जला दो, फेंक दो, एक नई शुरुआत करो नए लोगों के साथ, नए आइडियाज़ के साथ, नए परसेप्शन के साथ, नए manifestation के साथ।
ये आपकी इच्छा है और वो इच्छा आपकी पूरी हो रही है। यहाँ पर पूरी तरीके से मुझे लग रहा है कि पूरा कंसंट्रेशन आपका खुद पर है। खुद की health बनाना, खुद की केयर करना, खुद को स्टेबल बनाना, खुद की सोच पर काम करना, खुद के लिए विक्ट्री पाना, खुद को सक्सेसफुल बनाना, नेम एंड फेम पाना, ये सब कुछ है। एक जिद है और उस जिद को आप पूरा करना चाहते हो। सो ये आपकी जो इच्छा है ये पूरी होती हुई नजर आ रही है क्लियरली। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि आपके फादर के का या आपके मम्मा का कोई ड्रीम है जिसको आप पूरा करना चाहते हो, वो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो। उसको पूरा करने के लिए कोई, कोई हिंट आपको चाहिए या कोई पुरानी चीज़ आपको चाहिए या कुछ लोग जो आपके पेरेंट्स से कनेक्टेड थे उनसे आपको मुलाकात करनी है। सो वो मुलाकात भी आपकी हो रही है यहाँ पर मैं देख रही हूँ। किसी का वेट भी आप कर रहे हो, ये अपॉर्चुनिटी है या कोई व्यक्ति है, आपको लगता है अगर वो व्यक्ति मिल गया या अपॉर्चुनिटी मिल गई या वो डेट जिसका आपको इंतज़ार है वो आएगी तो आपकी लाइफ स्टेबल हो जाएगी, ऐसा भी कुछ है, तो वो मैनिफेस्ट कर रहे हो। जैसे ना हम कई बार डिवाइन टाइमिंग की बात करते हैं, डिवाइन टाइमिंग का आप वेट कर रहे हो, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो वो पावर, वो एनर्जी जो कि कभी पहले आपके पास हुआ करती थी। आप ना खुद को पाना चाहते हो। ये बड़ा ही अलग सा मैसेज है और बहुत से लोग हो सकता है इसको ना समझ पाए, लेकिन जो समझ पाएंगे वो बहुत खुश होंगे। आपको लगता है कि आप खो गए हो, आप खुद को ही वापस पाना चाहते हो, ये सबसे बड़ी manifestation है यहाँ पर जो कि मैं समझ पा रही हूँ। आप खुद पर विश्वास करना चाहते हो, आप चाहते हो जो आपके अपने हैं वो आप पर विश्वास करें। जो विश्वास आपने खोया है आप उसको वापस से गेन करना चाहते हो और ऐसा होगा, एक नई शुरुआत होगी आपके जीवन में। एंड मैं प्रे करूंगी गाइस, पता नहीं बहुत बुरा लग रहा है मुझे, कुछ मैसेजेस मुझे मिल रहे हैं। सेल्फ डिसिप्लिन, आप चाहते हो कि पूरा ना एक रूटीन आपका बने, सोने का, जागने का, खाने पीने का, जैसे सेलिब्रिटीज का होता है ना, या जैसे जो बहुत बड़ी जिम्मेदारी उठा रहे हैं इस देश की, इस दुनिया की, उनका अपना डिसिप-, एक डिसिप्लिन लाइफ है उनकी। काम करने का समय के, कितना है, सोने खाने पीने का कितना है, किसी से मिलने का कितना है, तो वो, वो लाइफ आप चाहते हो। आपको ऐसा लगता है कि और अधिक आप अपनी एनर्जी को, समय को व्यर्थ नहीं जाने देना चाहते। समय बहुत कम है, मौके बहुत कम हैं, सही तरीके से मौकों को पहचान कर उनका लाभ उठाना चाहते हो। अभी यही आपका गोल बन गया है, रिलेशनशिप चेंज।
वो सभी लोग जो टॉक्सिक हैं, आप किसी को नहीं रखोगे अपने जीवन में। क्लियरली यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आप ना सबको ऑफर ही कर दोगे, इसीलिए ऑफरिंग का कार्ड आपने चूज किया है। जो भी ऐसे रिश्ते हैं जो आपको सर्व नहीं कर रहे हैं, आप भगवान को उनको ये लो जी, आप ही समझो। न्यू बिगनिंग्स, नई शुरुआत चाहते हो। हाँ, वो मैसेज था क्लियरली, क्योंकि रीबर्थ का भी मैसेज है यहाँ पर। आपको नई शुरुआत चाहिए, आप नई शुरुआत मैनिफेस्ट कर रहे हैं। यकीन मानिए गाइज, आपको नई शुरुआत मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जी आ रही है ना, क्लियरली वो मैसेजेस दे रहे हैं। Because आप ना एक जिद में हो। आप इस, इस कार्ड को देखो, सी पावर एनर्जी, जैसे कोई रोक नहीं सकता। वो सॉन्ग है ना अनस्टॉपेबल, वो मुझे याद आ रहा है आपके लिए। आप उसी वाली एनर्जी में हो, सो आपको कोई नहीं रोक सकता। सही है। विक्ट्री, ये लो, विक्ट्री आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं और विक्ट्री आपको मिलेगी भी, डोंट वरी। ब्राइट आइडियाज आपको चाहिए थे, आपको आइडियाज भी मिलेंगे, यहाँ पर दिखाई देता है। प्रोडक्टिविटी चाहिए ना आपको आपके जीवन में, वो दिख रहा है। किसी भी तरीके का डर है उससे आप मुक्त होना चाहते हैं। प्राइड की एनर्जी है यहाँ पर। सी हाउ ब्यूटीफुल। खुलकर जीना चाहते हो, खुलकर लोगों के सामने आना चाहते हो। अगर कुछ ऐसा हुआ है पास्ट में आपके जीवन में जिसकी वजह से आपको छिपकर रहना पड़ा लोगों से, आप चाहते हो कि अब आप कुछ ऐसा करो जिससे कि आप दुनिया के सामने आओ एक नए अवतार में और अपनी सच्चाई को सामने रखो और लोग सुने। ऐसा है और ये होगा, ये जरूर होगा। थोड़ा मुश्किल है लेकिन आपकी manifestation जरूर पूरी होगी और मैं जरूर से प्रे करूंगी गाइस, मैं जरूर प्रे करूंगी कि आपकी इच्छा पूरी हो। वेरी नाइस। आपको प्यार चाहिए लोगों का, सम आप ऐसा लग रहा है जैसे जो कुछ आपसे छीन लिया गया है ना, वो सब कुछ आपको वापस चाहिए और वो आपको वापस मिलेगा। ऐसा ही लग रहा है आपको कि मुझसे छीना गया है। किंग ऑफ सोर्ड्स, आप अब तो नहीं रुकोगे किसी भी कीमत पर। सिक्स ऑफ सोर्ड्स, अब आपके सामने कोई भी आया ना, the chariot, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मेल है, फीमेल है, आपसे बड़ा है, आपसे छोटा है, आपने अपना गोल समझ लिया है और आप उसके साथ आगे निकलोगे। चैरियट की एनर्जी है, मूवमेंट है, स्पीड है, विक्ट्री है। विक्ट्री के लिए आपके लिए दो बारी कार्ड आ गया।
सो सक्सेस विक्ट्री तो आपकी पक्की है, कोई आपको रोक ही नहीं सकता। एंड एट ऑफ कप्स की भी एनर्जी है, कोई फर्क आपको नहीं पड़ेगा कि कोई क्या बोलता है, कौन आपके साथ रहता है। आप उस मोड पर हो जहां पर आपने अपने गोल, अ, आप, आपका जो गोल है आपने समझ लिया है और अब जिसको आपके साथ आना है वो आए, जिसको नहीं आना है वो पीछे रहे। अभी ऐसा नहीं है कि आप मेरे साथ नहीं आओगे तो मुझे बुरा लग जाएगा, मत आओ, जिसको नहीं आना है मत आए। मैं अपने रास्ते पर निकल रही हूं, निकल रहा हूं, जो मेरा अपना है वो मेरे साथ आएगा, मेरा साथ देगा। आप उस मोड में हो और ऐसे लोगों को जीतने से कोई नहीं रोक सकता। I am very proud of you. So guys, ये थी आपकी रीडिंग। ये सब कुछ आप रिसीव कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं, आपको मिलने भी वाला है। सो, मुझे बताइए कितना आपसे रेजोनेट किया, और अगर पसंद आई है रीडिंग तो ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें गाइस, और बताएं अगला टॉपिक आपको क्या चाहिए। Thanks a lot, love you all, bye bye.